हेलो दोस्तों, welcome to R C flying. और दोस्तों आपने जो अभी ये प्लेन देखा ये मैंने कैसे बनाया इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, वहाँ पर ये जो पीडीएफ ओपन हुई हुई है ये आपको मिलेगी। आप वहाँ से क्लिक करके इसको डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करने के बाद एडोब रीडर में ओपन करके इसके स्केल को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों मैंने इसमें पूरा दो सौ परसेंट का स्केल लिया है, जो कि मेरा इक्यासी पेज पर इसका पीडीएफ आया है। और अगर आप इसे छोटा या बड़ा भी बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ से स्केल घटा या बढ़ा भी सकते हैं। आवश्यकता आविष्कार की जननी होती है। तो दोस्तों इस प्लेन को बनाने के लिए मैं इस तरह के Tharmacol को यूज़ कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं इसकी स्थिति कितनी ख़राब है और ये बिल्कुल बेकार दिख रहा है, बिल्कुल थर्ड क्वालिटी का Tharmacol है। लेकिन इसके साथ थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये है मेरा हॉट वायर कटर, जो कि मैच मनीष youtube channel की तरफ से मुझे गिफ्ट किया है मनीष भाई ने। तो इसके लिए मैं जितनी बार भी इस वायर को यूज़ करूँगा उतनी ही बार मनीष को thank you कहूँगा। तो thank you Manish भाई। तो इस हॉट वायर की कटर से हम इसकी सेटिंग करने वाले हैं Tharmacol की। तो चलिए फटाफट करते हैं। अच्छे से कट कर लिया है। कट करने के बाद ये सीट कुछ इस तरह दिखाई दे रही है। तो ये जो सीट है हम इससे विंग बनाने वाले हैं, तो इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा मोटा कट किया है। तो, तो friends सबसे पहले हम अपनी विंग को कंप्लीट करने वाले हैं। आप देख सकते हैं हमारा जो विंग है वो लगभग छः फीट का है, लगभग छः फीट के आसपास ये विंग होने वाला है। और विंग की चौड़ाई की अगर मैं बात करूं तो अब तक जितने भी प्लेन मैंने यूज़ किए हैं उनमें सबसे चौड़ी विंग यही है। आप देख सकते हैं ये टोटल उनतीस सेंटीमीटर उनतीस सेंटीमीटर का विंग होने वाला है। तो काफ़ी बड़ा विंग होने वाला है। तो अब सिंपली हमने हॉट वायर कटर से अपने Tharmacol को, तो हम सिंपली क्या करने वाले हैं, ये जो हमारा विंग का डायमेंशन है हम इसको Tharmacol शीट पर रखेंगे, मार्क करेंगे और मार्क करने के बाद इसको काट लेंगे। चलिए काटते हैं। सो friends आप देख सकते हैं कि विंग के दोनों सेक्शन को मैंने कट कर लिया है और अभी इसके अंदर एयरफॉइल ड्रॉ करना बाकी है। चलिए इसके अंदर पहले एयरफॉइल ड्रॉ करते हैं। सो friends wing में एयरफॉइल कन्वर्ट करने के लिए आपको डायमेंशंस पीडीएफ में एयरफॉइल का शेप दिया है। आपको सिंपली उस एयरफॉइल को कट कर लेना है और कट करने के बाद आपको विंग को दोनों साइड में मार्क कर लेना है। मार्क करने के बाद अपने विंग को एयरफॉइल शेप में ड्रॉ कर लेना है। और दोस्तों इसी के साथ साथ हम अपने विंग को स्ट्रॉन्ग करने के लिए बैम्बू स्टिक ले लिए हैं हमने। बैम्बू स्टिक हम लगाने वाले हैं अपने विंग के अंदर। तो हम सिंपली क्या करेंगे, हम सिंपली यहाँ पर मार्क लगाएंगे, एक मार्क इधर और एक मार्क दूसरे विंग के साइड पर लगाएंगे। और नीचे की तरफ से थोड़ा सा Tharmacol काट कर Hot glue की हेल्प से इस बैम्बू स्टिक को इस बैम्बू स्टिक की हेल्प से विंग को ज्वाइन करने वाले हैं। तो इसके बाद हमारा जो विंग है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और ये हवा में फोल्ड नहीं होगा। तो हम इस तरीके से इसको यहाँ पर लगाने वाले हैं। हम सिंपली इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर मार्क करेंगे और मार्क करने के बाद एक्स्ट्रा पार्ट Tharmacol का काट लेंगे। और काटने के बाद अभी आप देख सकते हैं Tharmacol का जो सेक्शन था वो मैंने कट करके अलग निकाल लिया है। और अब हम सिंपली अपनी बैम्बू स्टिक पर Hot glue लगाएंगे और Hot glue लगाने के बाद उसको यहाँ पर कुछ इस तरीके से फिक्स कर देंगे। तो चलिए इसे फिक्स करते हैं।
सो friends, अब हम कट करने वाले हैं हमारा जो मेन नोज सेक्शन होने वाला है। ये हमारे नोज सेक्शन का मेन पार्ट है। तो अभी आप देख सकते हैं इसका साइज़ कितना बड़ा है और हम इसको सिंपली इस तरीके से मार्क करेंगे और मार्क करने के बाद काट लेंगे। दोस्तों इसे बनाने से पहले हमें इस सेक्शन के दो सेक्शन कट करने वाले हैं और इसी के साथ साथ इसके कुछ फंक्शंस यानी एफ वन एफ टू से लेकर कुछ फंक्शंस जो यहाँ पर लगेंगे। जैसे मैं आपको बता देता हूँ कि F one, F two, F three, F four, F five, F six, तीन छः सेक्शन टोटल होने वाले हैं एफ सिक्स तक। तो वो भी हम अलग अलग कट करने वाले हैं। सिंपली पहले हम इसको मार्क करेंगे क्योंकि हमारा यहाँ पर विंग माउंट होने वाला है, तो हम इसको कट करने वाले हैं और फिर उसके बाद आगे का प्रोसेस करेंगे। friends, सबसे पहले हम अपने प्लेन के जो नोज सेक्शन होने वाला है हम उसको कवर करने वाले हैं। तो अभी आप देख सकते हैं ऐसे नोज सेक्शन के हमारे पास दो सेक्शन तो ये हैं और एक हमारा मिडिल वाला सेक्शन है जो कि फ्यूजलाज में नीचे की तरफ लगने वाला है। तो दोस्तों ये जो सेक्शन है ये फ्यूजलाज में नीचे की तरफ कुछ इस तरीके से लगेगा, मैं आपको दिखाता हूँ। ये ये वाला सेक्शन कुछ इस तरीके से रहेगा। ये वाला सेक्शन को कवर करने के बाद यहाँ से कुछ इस तरीके से इस तरीके से इसे लास्ट में फोल्ड करेगा कुछ इस तरीके से। तो अभी हम इसको Hot glue की हेल्प से लगाने वाले हैं। इसके कुछ बीच के सेक्शन भी हैं वो हम बाद में अटैच करेंगे।
फ्यूजलाज के सभी सेक्शंस को Hot glue की हेल्प से जोड़ दिया है। एफ वन से लेके एफ सिक्स तक जितने बीच के सेक्शन थे सबको अटैच कर दिया है। तो आपको भी कुछ इसी तरीके से अटैच कर लेना। अब हम अपने नोज सेक्शन को ऊपर से कवर करने वाले हैं। आपको सिंपली एक Tharmacol का ऐसा टुकड़ा लेना है और उसको मार्क करना है। मार्क करने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पर रखना है और Hot glue की हेल्प से उसको अच्छे से चिपकाने के बाद काट लेना है और काटने के बाद अच्छे से सेंड करना है।
अब बारी है हमारे प्लेन के इस सेक्शन को बनाने की। दोस्तों ये वाला जो सेक्शन है वो हमारी मेन विंग से टेल सेक्शन को ज्वाइन करने वाला है। तो इसके लिए हमारे पास इस तरह के तीन सेक्शन होंगे। दो सेक्शन साइड वॉल रहेगी और एक सेक्शन जो है हमारा वो नीचे की तरफ से लगने वाला है, जो कि कवरिंग सेक्शन रहेगा। ये कुछ इस तरीके से लगेगा। और दोस्तों हमें एक और ऐसा सेक्शन बनाना है, तो ऐसे टोटल हमारे पास दो सेक्शन होने चाहिए। चलिए फटाफट इसको ज्वाइन करते हैं। सो friends फाइनली हमारे ये वाले दोनों सेक्शन कंप्लीट हो गए हैं और अब बारी है हमारे वर्टिकल स्टेबलाइजर्स की। तो हमारे जो वर्टिकल स्टेबलाइजर हैं ये मैंने कट कर लिए हैं, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह लग रहे हैं। और ये हमारे टेल वाले सेक्शन पे दोनों तरफ कुछ इस तरीके से फिक्स होने वाले हैं। तो इससे पहले हमें इन्हें सैंड पेपर से अच्छे से सैंड करना पड़ेगा, इनकी फिनिशिंग देनी पड़ेगी।
हमारे जो दो बैक साइड के फ्यूजलाज होने वाले हैं हम उस पर अपने वर्टिकल स्टेबलाइजर्स को लगाने वाले हैं। तो अभी आप देख सकते हैं ये सेक्शंस मैंने Tharmacol सीट लगाकर ऊपर से कवर कर दिया है, इसके अंदर ब्लैंक है पूरा और ये इस तरीके से कुछ दिख रहा है। तो अब हम अपने वर्टिकल स्टेबलाइजर को उस पर कट करके लगाने वाले हैं। तो हम सिंपली इसको कैसे करेंगे, हम यहाँ पर इस तरीके से एक होल करेंगे और इसके अंदर इसको पुश करके अंदर से सेट कर देंगे। तो हमें ध्यान ये रखना है कि ये जो हमारा वर्टिकल स्टेबलाइजर है ये फ्यूजलाज के अंदर नब्बे डिग्री पर सेट होना चाहिए। तो सबसे पहले हम मार्क कर लेते हैं, मार्क करने के बाद इसको एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेज़र करने के बाद मैंने ये सेक्शन यहाँ से कट कर लिया है और कट करने के बाद हम अपनी Hot glue से इसको यहाँ पर लगाने वाले हैं। बस आपको ध्यान ये रखना है कि ये वर्टिकल स्टेबलाइज़र है वो नीचे से नब्बे डिग्री पर होना चाहिए, मतलब बिल्कुल स्ट्रेट एंगल पे होना चाहिए। तो आपको कुछ इस तरीके से Hot glue लगाकर इसको सावधानीपूर्वक कुछ इस तरीके से लगा देना है। मोटर माउंट वाले दोनों सेक्शन को अच्छे से Hot glue से लगा दिया है और लगाने के बाद ये सेक्शन कुछ इस तरह दिख रहे हैं। अब हम हमें अपने जो वर्टिकल स्टेबलाइजर है उसको यहाँ पर अटैच करना है, लेकिन इसको अटैच करने से पहले हमें अपने एलेरोन और एलिवेटर को अच्छे से कट कर लेना होगा। तो चलिए सबसे पहले अपने एलिवेटर को कट करते हैं और उसके बाद विंग के एलेरोन को कट करेंगे। वर्टिकल स्टेबलाइज़र के एलिवेटर के डायमेंशंस आपको पी डी एफ में दिए गए हैं, आपको वहां से मार्क करना है और मार्क करने के बाद काट लेना है। या फिर मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूँ, मैं किसी भी प्लेन में लगभग पाँच सेंटीमीटर का रडर, एलिवेटर, एलेरोन जो भी कुछ हो मैं कम से कम पाँच सेंटीमीटर का लेता हूँ। तो इसमें भी मैंने पाँच सेंटीमीटर का एलिवेटर लिया है, तो आप भी पाँच सेंटीमीटर का ले सकते हैं। आपको सिंपली इस तरीके से मार्क करना है और मार्क करने के बाद इसको काट लेना है। सो friends, अभी आप देख सकते हैं कि हमारे इस प्लेन के जितने भी सेक्शन थे सब हमने कट कर लिए हैं। कट करने के बाद सैंड पेपर से सैंड करने के बाद सभी पार्ट्स को पैकेजिंग टेप की हेल्प से अच्छे से कवर कर दिया है। आप देख सकते हैं ये हमारे दोनों जो हमारा जॉइनर है विंग को फ्यूजलाज के साथ ज्वाइन करेगा, ये वाला सेक्शन है और हमारा विंग और हमने एलेरॉन विंग के कट कर लिए हैं। इसके डायमेंशंस आपको डिस्क्रिप्शन में जो पी डी एफ है उसमें दिए गए हैं। तो विंग के बाद हमारा नोज सेक्शन नीचे रखा हुआ है, ये हमने कंप्लीट कर लिया है। तो अब बारी है हमारे जो हमारा मेन फ्यूजलाज है वो विंग से अटैच करने का। तो इससे पहले मैंने सभी जगह मार्क कर लिया है प्रॉपर, अच्छे से आपको नाप लेना है, नापने के बाद मार्क करना है, मार्क करने के बाद वहाँ की जो पैकेजिंग टेप है वो हटा लेनी है और उसके बाद आपको Hot glue की हेल्प से अच्छे से इसको फिक्स करना है। और दोस्तों ये काम सबसे ज़रूरी है, तो इसे करने से इसको करने में आपको ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है, आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से मार्क करना है और मार्क करने के बाद ही इन सभी सेक्शन को यहाँ पर Hot glue से अटैच करना है। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने अपने मैन विंग को अपने फ्यूजलाज से अटैच कर दिया है। सभी सेक्शंस आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, सभी सेक्शंस आपको डायमेंशंस में दिए हुए हैं, कहाँ से कितना सेंटीमीटर काटना है, कितना लगाना है, कहाँ पर ज्वाइन करना है। तो आप केवल बिल्ड वीडियो पर फोकस कीजिए, वो सभी चीज़ें आपको डायमेंशंस में मिल जाएंगे। आप देख सकते हैं मैं नीचे की तरफ से भी एक्स्ट्रा Hot glue लगा रहा हूँ, जिससे हमारा जो विंग है वो मैन फ्यूजलाज के साथ अच्छे से अटैच हो जाए।
गाइस सभी सेक्शन को Hot glue की हेल्प से अच्छे से जोड़ दिया है और जोड़ने के बाद हमारा प्लेन कुछ इस तरीके से लग रहा है। अभी इसमें वर्टिकल स्टेबलाइजर लगाना बाकी है, चलिए उसको लगाते हैं और लगाने के बाद देखते हैं हमारा प्लेन कैसा लगता है। सो friends फाइनली हमने अपने हॉरिजॉन्टल स्टेबलाइजर को इंस्टॉल कर दिया है और पूरा प्लेन कंप्लीट होने। सो friends अब बारी है हमारे प्लेन में Electronic सेट करने की। तो दोस्तों Electronics की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। वैसे मैं इसके लिए बता दूं, हज़ार के वी की दो B L D C motor with ten inch propeller मैं यूज़ कर रहा हूँ। इसी के साथ साथ फोर्टी एम्पेयर की दो ई एस सी यूज़ कर रहा हूँ रेडी टू स्काई की। और दोस्तों इस प्लेन में मैं टोटल तीन S G metal gear servo motors use कर रहा हूँ। servo motors तीन इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इसमें हमने रडर जो है वो यूज़ नहीं किया है। रडर की हमें कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि इस प्लेन में मैं डिफरेंशियल थ्रस्ट की सेटिंग करने वाला हूँ जिससे रडर की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए फटाफट अपने Electronic को अपने प्लेन में इंस्टॉल करते हैं। सो friends अब बारी है हमारे प्लेन में अपने मोटर्स को सेट करने की। और मोटर सेट करने के लिए आप देख सकते हैं ये मैंने Tharmacol का एक ऐसा मैकेनिज्म बनाया है और इसके अंदर मैंने एक होल किया है। ये मैंने इस इस आकार का इसलिए बनाया है जिससे हवा का ड्रैग ना रहे और इस पर एयर का प्रेशर ज़्यादा ना रहे और हवा इसके साइड से निकल कर आराम से चला जाए। तो सिंपली हम इस मोटर को इस तरीके से Hot glue लगाकर इसके अंदर इस तरीके से फिक्स करने वाले हैं। आप देख सकते हैं इसी तरीके से ये हमारा मोटर बाहर की तरफ निकल जाएगा जिससे हमारे प्लेन में परफेक्ट लुक आने वाली है। और जैसे कि मैं बता रहा हूँ आपको कि ऐसे ही इसको यहाँ पर चिपका देना है। इधर आप देख सकते हैं सेम इसी तरीके से मैंने दूसरा मोटर अच्छे से Hot glue की हेल्प से चिपका दिया है और ये परफेक्टली टाइट हो गया है। तो आपको भी कुछ इसी तरीके से अपने मोटर्स को इंस्टॉल करना है। दोस्तों अब हम अपने प्लेन का फ्रंट वाला लैंडिंग गियर बनाने वाले हैं। लैंडिंग गियर बनाने के लिए आप देख सकते हैं जो स्पोर्ट्स बाइसिकल होती है उसके अंदर जो स्पूक यूज़ होता है, उसके व्हील के अंदर जो स्पूक यूज़ होता है उसको मैं यूज़ कर रहा हूँ। ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, उसकी मोटाई भी काफ़ी है। तो मैंने इसको इस तरीके से मोड़ लिया है। हमारा जो व्हील है वो यहाँ पर लगने वाला है और ये वाला जो सेक्शन है ये वाला सेक्शन हमारे प्लाईवुड पर अटैच होने वाला है और ये वाला सेक्शन पर हमारे व्हील लगने वाला है। मैं बताता हूँ आपको व्हील कैसे लगेगा। व्हील हमारा कुछ इस तरीके से यहाँ पर सेट होगा और ये हमारा कंप्लीट लैंडिंग गियर इस तरीके से खड़ा होने वाला है। तो मैंने इसके अंदर सस्पेंशन भी दिया है क्योंकि प्लेन का वेट बहुत ज़्यादा है तो तब ये टेक ऑफ करेगा तो कहीं ना कहीं से सस्पेंशन की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। तो इसलिए मैंने इसको यहाँ पर सस्पेंशन दिया है, एक बैंड दे दिया है जिससे ये तब भी लैंड करेगा तो सस्पेंशन इसके अंदर ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो ये व्हील कुछ इस तरीके से लगने वाला है और ऊपर वाले सेक्शन पे हम प्लाईवुड इंस्टॉल करने वाले हैं। आप देख सकते हैं मैंने ये तीन एम एम का प्लाई का टुकड़ा लिया हुआ है और मैंने जहाँ पर इसको एडजस्ट करना है उसके हिसाब से मार्क कर लिया है। सबसे पहले ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये कुछ इस तरीके से है, यहाँ कुछ इस तरीके से लगेगा। और मैं इसको थोड़ा सा सबसे पहले थोड़ी सी ये लूँगा, हाँ ग्लू स्टिक, ग्लू स्टिक डालूंगा साइड में, इसके साइड साइड में ग्लू स्टिक डाल दूंगा और उसके बाद एक सुई और धागे की हेल्प से इसको अच्छे से पैक कर दूंगा, जिससे हमारा पूरा जो फ्रंट वाला लैंडिंग गियर है वो तैयार हो जाएगा। ये बनने के बाद कुछ इस तरीके से लगेगा और ये वाला जो सेक्शन रहेगा ये हमारे प्लेन में इंस्टॉल हो जाएगा और ये हमारा कुछ इस तरीके से व्हील लैंडिंग के समय सस्पेंशन इसके अंदर आ जाएगा। तो जो बैक लैंडिंग गियर है वो मैंने ऑलरेडी बना लिया है, चलिए वो भी आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों ये है हमारा बैक सेक्शन का लैंडिंग गियर, इसको मैंने पहले बना लिया था, आपको याद होगा मैंने ट्राई प्लेन बनाया था, उसके अंदर इसको इंस्टॉल करा था आगे की तरफ। तो सेम मैंने वही निकाल लिए हैं, बार बार मैं नहीं बना सकता लैंडिंग गियर, तो इसमें भी यही यूज़ किया गया है। दो बाइसिकल स्पूक ली हैं, उसको बैंड कर लिया है, बैंड करने के बाद यहाँ पर सेक्शन दिया है और सेक्शन करने के बाद इस तरीके से यहाँ पर धागे की हेल्प से, एल पी की हेल्प से इसको जोड़ दिया है। तो ये काफ़ी मजबूत हो जाएगा। ये हमारे बैक साइड में कुछ इस तरीके से लगने वाला है, यहाँ पर Hot glue लगेगी और हमारे प्लेन के बीच वाले सेक्शन पे अटैच हो जाएगा। इसमें भी सस्पेंशन है, जैसे ही हमारा प्लेन टेक ऑफ होगा तो ये ये देखिए इस तरीके से इसके अंदर सस्पेंशन आ जाएगा और ये पूरी एनर्जी जो है प्लेन की वो अपने अंदर सोख लेगा। तो फटाफट चलिए लैंडिंग गियर बनाते हैं और उसके बाद इसको इंस्टॉल करते हैं। सो गाइस फाइनली हमारा प्लेन बनकर तैयार हो गया है और आप देख सकते हैं प्लेन देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। इसको कवरिंग करने के लिए मैंने तीन कलर टेप यूज़ की है, एक येलो, रेड और ब्लैक। तो इन तीन कलर को यूज़ करके मैंने इस तरह की डिज़ाइन, आप अपने हिसाब से किसी भी तरह की डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। तो गाइज़ अब बारी है हमारे प्लेन की टेस्ट फ्लाइट लेने की, तो चलिए इसकी टेस्ट फ्लाइट लेते हैं। और दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा इसके बारे में कमेंट जरूर कीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करें।
हमारी वीडियो आपको कैसे लगी इसके बारे में कमेंट जरूर कीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करें। साथ के साथ अपने दोस्तों में इस वीडियो के लिंक को शेयर करें। ऐसे ही हम आपके लिए एक से एक fighter plane और बिग प्लेन की वीडियोस लेकर आते रहेंगे। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं Rcflying की अगली वीडियो में। Thank you for watching.